नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूटूब चेनल आर्डी एजुकिसन हब में दोस्तों रीट बरती से जुड़ी एक और बड़ी अपडेट लेकर के आए हैं खासकर रीट बरती की एकजाब डेट और बिग्यपती को लेकर ये बड़ी खबर है आपके अपनी यूटूब चेनल आर्डी एजुकिसन हब के माद्यम से मैं आपको सबसे पहले एकदम लेट टेस्ट और अपडेटेड ड्यूज दे रहा हूँ इसलिए प्लीज इस ड्यूज को आप जरूर लाइक कर दे और अपने दोस्तों के साथ हो सके तो सेयर कर दे दोस्तों आपको पढ़कर सुना देता हूँ अपेन यादब ने अभी अभी ट्यूट किया है उपेन यादब के ट्यूटर हैंडल से हमने ये स्क्रीन सॉट लिया है और उसकी वीडियो हम आप तक पहुचा रहे हैं ये खबर मैंने आपको आज दिन में ही कल दिन में ही दे दी थी लेकिन आज जो बड़ी अपडेट है वो एकजम डेट फिक्स हो गई है उसको लेकर है और साथ ही जो बिग्यपती है उसको लेकर के है तो रीड 2020 की फाइल सिक्चा वबाग ने चुनाब आयोग में अनमती के लिए भेज दी है और जल्दी चुनाब आयोग से अनमती मिल जाएगी इसकी भी न्यूज आपको सबसे पहले आपके अपनी यूटूब चेडल आरडी एजुकेशन आपके माध्यम से पहुचा दी जाएगी तयारी करने वाले अप्यर्तियों को तयारी करने के लिए तीन महीने का समय मिलेगा जी हाँ दोस्तो बड़ी अपडेट उपेन यादब के द्वारा ये बड़ी अपडेट दी गई है कि जो अप्यर्ती रीट वर्ती की तैयारी करना चाते हैं उनके लिए तीन महीने से भी अधिक समय का टाइम दिया जाएगा बिग्यप्ती जारी होने के बाद और साथ ही उन्होंने एक्जम डेट भी फिक्स कर दी है और वो भी मैं आपको पताने वाला हूँ तैयारी करने वाले अप्यर्तियों को तैयारी करने के लिए तीन महीने का समय मिलेगा रीट की परिक्षा अब भरवरी में होने की कम समभाबना है अर्थात भरवरी में आपकी रीट वर्ती नहीं होने वाली है जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना है फरवरी के अंतरगात रीट वर्ती नहीं होगी इसकी आप लगबग 0% समभावना समझेगा तो फिर कब होगी रीट की वर्ती तो इसका जबाब भी दिया गया है और मई जून में होने की पूरी समभावना है तो दोस्तो मई और जून महा के अंतरगात आपको रीट वर्ती की एकजाम देखने को मिलेगी और या पर फरवरी में आप रीट वर्ती की एकजाम नहीं होने वाली है जैसा हम आपको पहले ही संकेत दे रहे थे वैसा ही होने वाला है और रीट भरती की जो एक्जाम है वो अब फरवरी में ना हो करके मैई जून में होने की संबाबना है वहीं इसके बिक्यप्ति की अगर बात की जाये तो रीट भरती की बिक्यप्ति जल्द जारी होने वाली है इससे related और कोई भी news होगी आपको सबसे पहले बतला दी जाएगी